हेलो गाईज, विलकम तो कॉंस्टेंस माइड मैं हो दीपक एन डेली पीसडी के नोटिफिकेशन में एक चोटा सो नोटिफिकेशन और है ये आपके, आप में सिर्फ कुछ लोग के काम का हो सकता है सभी लोग बराबर ही हो, तो अगर किसी के भी काम आता है नोटिफिकेशन तो उसे अपलोड करना जरूरी होता है यहाँ पर ये MNIT, जो मोदिलाल नहरू, नेशनल इंस्टिटूट अप टेकनलोजी है वहाँ से है, ये इलाबाद UP में है, ठीक है, यहाँ पर इंटरन्स एक्जाम यहाँ पर आप सभी लोग अपलाई कर सकते हैं, जिसका PG complete हुआ हो, या फिर जिसके पास fellowship नहीं है, only net या get है, तो अपलाई कर सकते हो एक बार सीटें देख लेते हैं, 60 seats available हैं, और science, management, तथा यहाँ पर humanities के भी हैं, और यहाँ पर chemistry वगरे में, physics में, math में हैं सीटें तो जो भी seat हैं, उसको देखते हैं, और दोस्तों आपको बता देख कि यहाँ पर previous year question paper भी आपको मिलता है, तो उसका link description में दिया गए, आपको previous year question paper लेना है, PhD internes exam के लिए, तो आपके internes exam जो आप PhD के देते हैं, विभिन इनुवस्टी के, उसके लिए वो काम आएंगे, ए नीचे scroll कर दीजेगा, आप यहाँ पर admission section पर click कर दीजेगा, और admission section पर click करेंगे, तो आप आजाएंगे यहाँ पर, आप इसमे स्कोल करके दे यहाँ पर देखेंगे, तो पोस्ट की ज़aufenक्र से ज़एगा, फिर admission portal पर पर आप चले जाएगा, यहाँ पर आएंगे, तो home information broch इंफर्मेशन ब्रोश्यूर में सब कुछ है कॉंटेक्ट एंड इंपॉर्टन डेट स्लेबस भी है वैसे स्लेबस अलग से भी दिया गया आप इसको डाउनलोड कर लीजेगा इंफर्मेशन ब्रोश्यूर दिखाते हैं आपको और यहीं से आप अप्लाई भी कर सकते हैं नीचे स्टेप रिजिस्टेशन दिया गया है और लॉग इन तो रिजिस्टेशन पर क्लिक करके आप रिजिस्टेशन का लीजेगा तो दोस्तों यह आप देख सकते हैं इंफर्मेशन ब्रोश्यूर और बाकियों के बारे में भी बताया गया है तो यहाँ पर सिर्फ यह कटेग्री 11 का ही आया हुआ है बाकि के लिए भी सीट्स नहीं क्लियर है इलिजिबिल्टी यहाँ पर फर्स्ट डिविजन होना चाहिए आपका पीजी में मतलब 60% मार्क्स के साथ इंजिनियरिक में है उसका भी 60% यहाँ पर बताया गया है तो उसका भी 60% इलिजिबिल्टी का गया है और अगर आप बैचलर से इंजिनियरिंग है तो आपका यहाँ पर 75% बैचलर में होना चाहिए तब पीज़्ड साइश्यंस में आपका relevant जो डिस्प्रीन यहाँ पर है 60% marks होना चाहिए GIS Geographic Information System से है तो उसमें भी 60% marks होना चाहिए और अब यहाँ पर दिया गया है area of research जिसमें applied mechanics है उसके बाद है biotechnology आप उसके बाद chemical engineering देखेंगे chemistry देखेंगे फिर है civil engineering computer science and engineering electrical engineering है फिर है electronics and communication engineering फिर है आपका GIS फिर humanities and social science है mathematics है mechanical engineering है physics है school of management histories है उसके बाद आप नीचे देखेंगे तो यह seat है देखेंगे है seat हो का screen sort up ले लिजेगा ठीक है यह institute इस type entry base है यहाँ पर institute खुद से fellowship देगा ठीक है क्योंकि यह fellowship वालों के लिए नहीं है अगर आपका जो आप किसी application procedure online ही है और यहाँ पर देख सकते हैं 1200 रुपए application fee है 600 रुपए है स्चेस्टी पीडलवोडी candidate के लिए contact details दिया गया है department wise आप contact भी कर सकते है mail है number है admission criteria जरूर देख लिजेगा इसमें कहा गया है कि जो candidate category 11, 13, 14 के अंडरगत apply कर रहे हैं अगर उनको get या net examination relevant branch में भी qualify होना ज़रूरी है ठीक है यहाँ पर return exam interview के लिए list display होगी website पे तो आप देख लिजेगा फिर आपको यहाँ पर return के लिए जाना है अब important date देख लिए यहाँ पर starting 9 से हुई थी 9-12 से last date है 22-12 और इसका जो written examination interview होगा वो 5 जनवरी से 13 जनवरी के बीच में होगा ठीक है और document verification आपका only interview के time होगा पहले कुछ नहीं होगा और यहाँ पर department wise जो है आपका जो entrance exam की date है वो दे दी गई है आप इसको भी देख सकत है आप अपने department में contact करेंगे head से written examination interview के लिए ठीक है फी structure यहाँ पर दिया गया है कि आपका जो institute की फी होगी वो first semester में 43,500 होगी बाकी आल semester में 38,500 होगी last में 40,500 होगी इसमें मेस या फिर hostel की charges अलग से होते हैं तो यह total details थी हो सकता है यह details आपको ठीक लगी हो और अगर आ information से related हैं या सम्मंधित हैं या इच्छुक हैं तो apply कर सकते हैं link description में दिया गया है यहाँ तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद ऐसे बहुत सारे application हमाई निगाह में हैं जो कि खास खास हैं सभी के लिए जो चनल पर बने रही है आपको notification बहुत जल्दी मिलते रहे है